हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। फिर से लेके आ चुका हूँ नया रिक्रूटमेंट कोल इंडिया जॉब 2024 में ऑफिशियली रिक्रूटमेंट की notification जारी हुआ है, जिसमें आप लोग एप्लीकेशन कर सकते हो। कोल इंडिया जॉब 2024 में असिस्टेंट एंड फोरमैन की ऑफिशियली रिक्रूटमेंट की notification जारी हुआ है, जिसमें ट्वेल्थ एंड आईटीआई पास करने वाले एप्लीकेशन कर सकते। ऑफिशियल notification के अंदर पूरा जानकारी दिया गया, आप लोगों को उसका डिटेल दिखाऊंगा किस तरह से आप लोग वहाँ पे एप्लीकेशन कर सकते हो, फॉर्म फिलअप कर सकते हो, सब कुछ। यहाँ पे आपको सैलरी 24,000 पर मंथ दिया जाएगा, जिसका लास्ट डेट दिया गया है फिफ्थ फरवरी 2024 तक। तो अगर कोई भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है एप्लीकेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पे एप्लीकेशन कर सकते हो। कोल इंडिया जॉब 2024 में इस बार की ऑफिशियल notification जारी हुआ है। चलिए दोस्तों, देख लेते हैं आज की ऑफिशियल notification, जिसके लिए आप लोग यहाँ पे एप्लीकेशन कर सकते हो। दोस्तों जैसे कि देख सकते हो, मैंने डाउनलोड कर चुका हूँ official notification from Northern Coalfield Limited की तरफ से ऑफिशियल notification, जिसका ऑफिशियल notification पब्लिश हुआ है नाइन जनवरी 2024 में। यहाँ पे एप्लीकेशन कर सकते हो बहुत सारी पोस्ट के लिए। कौन कौन पोजीशन के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, चलिए देख लेते। असिस्टेंट फोरमैन के लिए 10th पास होना चाहिए विथ 3 इयर्स के diploma course. Assistant foreman mechanical के लिए matriculation pass, assistant foreman electrical training के लिए मैट्रिकुलेशन पास विथ डिप्लोमा और आईटीआई क्वालिफाइड कैंडिडेट यहाँ पे चाहिए। इस बार एप्लीकेशन करने के लिए जो लास्ट डेट रखा गया है फिफ्थ फरवरी 2024। यहाँ पे एप्लीकेशन करने के लिए और भी बहुत सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है, जिनके लिए आप लोगों को मैं डिटेल में बताऊंगा। पोजीशन वाइज जो रिक्रूटमेंट किया जा रहा है, जिसमें ऑल ओवर इंडिया से कोई भी कैंडिडेट एप्लीकेशन कर सकते हैं, जैसे कि assistant foreman electrician and E and T training के लिए आपको यहाँ पे वैकेंसी 9 पोस्ट निकल के आया है। असिस्टेंट फोरमैन मैकेनिकल ट्रेनिंग के लिए 59 vacancies and assistant foreman electrical के लिए 34 वैकेंसीज रिक्रूटमेंट किया जा रहा है। टोटल 150 वैकेंसीज रिक्रूटमेंट किया जाएगा, जिसमें S C S T O B C ex serviceman सब कुछ यहाँ पे रखा गया है। पोजीशन वाइज अगर कोई भी कैंडिडेट एप्लीकेशन करना चाहते हैं, उनके लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है उसको तो मैं आपको बताऊँ, बता दे चुका हूँ। अभी आपको बताऊँगा ट्रेनिंग पीरियड। यहाँ पे आपको ट्रेनिंग आपको 1 ईयर के रखा गया है for the assistant foreman and assistant for mechanical electrical के 2 इयर्स तक के कैंडिडेट यहाँ पे रखा गया है।
यहाँ पे एप्लीकेशन करने के लिए मैं और भी कुछ डिटेल्स यहाँ पे रखा गया है, चलिए उसके बारे में भी थोड़ा बहुत जानकारी दे देता हूँ। एप्लीकेशन करने वाले के जो एज क्राइटेरिया रखा गया है 18 से 30 ईयर्स, मैक्सिमम 30 ईयर्स तक आप लोग एप्लीकेशन कर सकते हो। यहाँ पे आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। As per the government rule के हिसाब से S C S T candidate को मिलेगा 5 ईयर्स, ओबीसी के लिए 3 ईयर, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 10 ईयर्स तक के एज रिलैक्सेशन मिलेगा। एप्लीकेशन करने के लिए एप्लीकेशन फ़ीस भी आपको जमा करना होगा। जो भी कैंडिडेट अनरिजर्व ओबीसी है उनके लिए 1000 rupees, S C S T ex serviceman and P W D के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं चाहिए। बिल्कुल मुफ्त में आप लोग यहाँ पे एप्लीकेशन कर सकते हो। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात किया जाए, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट एवं इंटरव्यू के ऊपर बेस करके सिलेक्शन किया जाएगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के अंदर 100 मार्क्स के एग्ज़ाम होने वाला है, जिसमें आप लोग एप्लीकेशन कर सकते हो। यहाँ पे एप्लीकेशन करने के लिए male and female both candidate are equally eligible for this post. Application करने के लिए ऑफिशियली जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रहा हूँ, जहाँ से आप लोग एप्लीकेशन कर सकते हो। एप्लीकेशन करने के लिए जो जो डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए वो है आपका education qualification certificate, age proof certificate, voter card, Aadhaar card, caste certificate, सब कुछ लेके आपको यहाँ पे एप्लीकेशन करना होगा। दोस्तों आज के लिए यहाँ पे ही ख़त्म करने वाला हूँ वीडियो को। अगर आप लोगों को और भी कुछ जानकारी चाहिए डेफिनेटली comment कीजिएगा, मैं उस comment का रिप्लाई जल्द से जल्द देने वाला हूँ। Thank you friend, thank you for watching this video.